हाय फ्रेंड, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस नए वीडियो में। तो फ्रेंड, अभी सुबह के करीब नौ बजे हैं और मैं जा रहा हूँ अपने लोकल मार्केट देवघर, चूँकि आज मुझे एक 10 एचपी का इंजन खरीदना है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा इंजन अच्छा है। वहाँ हम लोग चार पाँच इंजन देखेंगे और जो भी हमारे बजट के हिसाब से मुझे पसंद आएगा हम उसे एक ज़रूर खरीदेंगे फ्रेंड। तो चलिए आप लोग भी वीडियो में बने रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, बिना लेट किए हुए हम लोग सीधे चलते हैं देवघर।
तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख रहे हैं, मैं अभी पहुँच चुका हूँ देवघर और जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ भाई लोग, इस जगह का नाम है भगवान टॉकीज। ये भगवान टॉकीज का गली है जो कि आप लोग यहाँ देख रहे हैं। यहाँ बहुत सारी मशीनरी दुकान है जहाँ की आप मशीनरी की हर एक सामान को खरीद सकते हैं। आपको यहाँ पर सभी प्रकार के मशीन का सामान भी मिल जाता है भाई लोग। तो मैं आपको बता दूँ कि मैं जो अपने इंजन के बारे में बात किया हूँ, इस दुकान में बात किया हूँ, जो कि आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं, माँ तारा मशीनरीज। आपको बता दें कि मैं बराबर इसी दुकान से सामान खरीदता हूँ, यहाँ उधार बाकी भी मेरा चलता है। तो भाई लोग, इन्होंने मुझे तीन चार इंजन का प्राइस भी बता दिया है, जैसे मैं किर्लोस्कर, उषा, भारत ज्योति, भारत, यानी कि जो अच्छे अच्छे क्वालिटी का इंजन है उसका प्राइस भी बताया और एक उससे भी ज़्यादा हैवी क्वालिटी का इंजन के बारे में बताया मुझे, जो कि किर्लोस्कर के 10 एचपी इंजन के मुकाबले में उसका 10 एचपी बोल रहा है कि ज़्यादा हैवी क्वालिटी का है, क्योंकि उसमें तीन पिनियन है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा इंजन है। उसी इंजन को लाने के लिए मेरे पापा और इस दुकान से एक स्टाफ गए हैं, यानी कि दो लोग गए हुए हैं इंजन को लाने के लिए। तो चलिए देखिए, कुछ देर में इंजन आ ही जाएगा तो हम लोग उसका अनबॉक्सिंग भी करेंगे। देखिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो चलिए मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ। तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं कि करीबन आधा घंटा के बाद यहाँ देखिए एक ठेला में एक इंजन आया हुआ है। तो अभी हम लोग इसको नीचे उतारेंगे और इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, देखेंगे कि कौन सा इंजन है। तो चलिए इंजन के बारे में आपको कुछ मैं पहले डिटेल दिखा देता हूँ। तो आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं भाई लोग, यही इंजन है और इसका आप यहाँ देख पा रहे हैं ब्रांड topland, जो कि शायद आपने पहली बार नाम सुना होगा या फिर आप यूज भी किए होंगे, मुझे तो पता नहीं है, मैं पहली बार इसे ले रहा हूँ। तो यहाँ देख पा रहे हैं topland, इस इंजन का मॉडल नंबर देखिए आप लोग 83 ये है। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम लोग इसको उतारते हैं और इसके बाद जो है हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं कि ठेला से जो है इंजन उतर चुका है। मैंने वीडियो को स्किप कर दिया था क्योंकि मुझे भी हाथ लगाना पड़ा था यहाँ, इसलिए मैंने वीडियो को स्किप किया था। तो ये देखिए अब इसे खोला जाएगा। तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं कि इंजन का अनबॉक्सिंग हो रहा है। ये देखिए, ये जो लकड़ी का लगा हुआ है पटरा जैसा, जो पूरा जिसमें कि ये पैक है फ्रेंड, बक्सा बना हुआ है जो, उसको कबाड़ा जा रहा है। ये देखिए धीरे धीरे। और इधर आप दुकान का नाम देख ही रहे हैं जहाँ की मैंने इसे ख़रीदा है। तो चलिए देखते रहिए आप लोग आराम से। तो ये देखिए ऊपर का जो है कवर वो निकल चुका है।
बहुत ही हैवी पैकिंग होता है भाई लोग, बहुत ही हैवी पैकिंग आप लोग देखे होंगे बहुत सारे इंजन को, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट के द्वारा आता है तो बहुत जगह जो है फ्रेंड इधर उधर होता है, इसलिए इतना हैवी पैकिंग करके दिया जाता है ताकि ट्रांसपोर्ट में ये कुछ इस इंजन को जो है नुकसान ना पहुँचे। तो ये देखिए, ये पॉलीथीन अंदर में जिससे कि इंजन ढका हुआ है। तो चलिए फ़िलहाल में अब इसका साइड वाला जो है पार्ट उसको उखाड़ने की कोशिश किया जा रहा है। तो आप लोग देखते रहिए फ्रेंड, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं कि इसका अनबॉक्सिंग किया जा रहा है। तो आप लोग देखते रहिए कि कितना टाइम जो है लग जाता है इसके अनबॉक्सिंग में। तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख रहे हैं कि धीरे धीरे जो लकड़ी का बक्सा है उसको तोड़ा जा रहा है और यहाँ से जो है इसको निकालने की कोशिश किया जा रहा है। ये देखिए दो तरफ जो है अभी भी बचा हुआ है और इसे भी तोड़ा जा रहा है, जो कि आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं। भाई लोग, इंजन जो है कितना सुरक्षित ढंग से रखा गया है इस बक्से के अंदर, जो कि आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं। और धीरे धीरे इसे भी अभी जो है निकाला जाएगा। ये देखिए इसके प्लास्टिक को उखाड़ा जा रहा है। तो ये देखिए धीरे धीरे इसके कवर को हटा रहे हैं। तो आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं। ये देखिए किस कलर का इंजन है, तो आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं नीला कलर का, जो कि आपको यहाँ दिख रहा है। ये देखिए, तो फाइनली फ्रेंड ये देखिए अनबॉक्सिंग हो चुका है और आप लोग इंजन यहाँ देख पा रहे हैं, जो कि topland कंपनी का। और यहाँ आप देख ही रहे हैं फ्रेंड। चलिए इसके बारे में कुछ हम आपको डिटेल सबसे पहले दिखाते हैं, जो कि शायद आपको दिखे या नहीं दिखे। ये देख पा रहे हैं आप 10 HP का है, जो कि यहाँ लिखा भी है। इसका रेटेड आउटपुट आप यहाँ देख पा रहे हैं 7.35 किलोवाट। इस इंजन का जो आरपीएम है फ्रेंड वो है 1500, जो कि आप लोगों ने अभी देखा इसके बोर्ड में। और ये topland ब्रांड का इंजन, जो कि शायद आप लोग पहली बार देख रहे होंगे या फिर आप लोग देखे होंगे पहले भी, लेकिन मैं तो इसे पहली बार जो है ख़रीदा हूँ। ये देखिए topland, जो कि आपको इंजन के हर एक जगह में देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड आपको बता दें कि ये जो इंजन है ये आगरा का नहीं है, ये राजकोट का है, जैसा कि इसके डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ था। और आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं ये फाइनली जो है अनबॉक्सिंग हो चुका है। तो और देखते हैं कि क्या-क्या इसके साथ में हम लोगों को मिला हुआ है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो भाई लोग, आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं कि साइड से भी एक जो है कार्टून दिया गया है, जिसमें कि इस इंजन का टंकी है, फ्यूल टैंक और साइलेंसर, जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, और एयर क्लीनर सब कुछ जो है उसमें है, फिल्टर भी है, जो कि आप यहाँ ये देख पा रहे हैं फ्रेंड।
और इसके साथ साथ जो है कुछ और भी मिला हुआ है। चलिए आपको हम आगे वीडियो में दिखाएंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिए, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ देख पा रहे हैं धीरे धीरे एक एक करके सब कुछ निकाला जा रहा है। ये एयर क्लीनर और ये देखिए इसका बैंड है, ये भी मिला हुआ है। और इसके साथ साथ में यहाँ आप लोग इस कार्टून के अंदर देख रहे हैं फ्रेंड कि इस मशीन का जो है हैंडल वगैरह जो है इस कार्टून के अंदर देखिए है, ये एक पाइप भी है, फिल्टर है। और इसका जो है इस मशीन का जो कार्ड होता है फ्रेंड वो मिला हुआ है। और ये देखिए ऑफर में एक ताश खेलने वाला पत्ती मिला हुआ है जो कि आप लोग यहाँ देख ही रहे हैं। और ये रहा इसका किट वगैरह जिसमें कि कुछ है, ये देखिए वाशर वगैरह कुछ कुछ है, यानी कि फ़िल्टर वगैरह में जो भी वाशर लगेगा फ्रेंड वो यहाँ दिया गया है, जो कि आप यहाँ देख ही रहे हैं। फ्रेंड इसके साथ साथ में एक थैला भी मिला हुआ है जिसमें कि चलिए देखते हैं कि क्या क्या मिला है उस थैले के अंदर में हम लोगों को। तो यहाँ ये देखिए फ्रेंड, ये एक थैला मिला हुआ है जो कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। चलिए इसको खोला जा रहा है, देखते हैं क्या क्या मिलता है। तो ये देखिए एक तेल के लिए मिला हुआ है, शायद तेल उल देने के लिए ये डब्बा। और यहाँ रेंच वगैरह है जो कि इस थैले के अंदर में मिला हुआ है। भाई लोग अब हम लोग बात करते हैं इस इंजन के प्राइस के बारे में। तो मैं आपको बता दूं कि इस इंजन का जो प्राइस है भाई वो किर्लोस्कर से भी ज़्यादा है। यानी कि किर्लोस्कर का जो 10 एचपी का इंजन मुझे मिल रहा था, दो तीन दुकान में मैंने पता भी किया तो बयालीस हज़ार पाँच सौ में वो हमें मिल जा रहा था 10 एचपी का। लेकिन ये जो इंजन है थोड़ा सा महंगा मिला है, यानी कि ये इंजन हमें मिला है चवालीस हज़ार में। भाई लोग किर्लोस्कर से ज़्यादा महंगा ये क्यों है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसमें जो है ये तीन पिनियन है, तो ये काफ़ी अच्छा जो है लोड उठाएगा। और किर्लोस्कर में जो है फ्रेंड दो पिनियन है दस एचपी में, और इसमें दस एचपी में तीन पिनियन है, इसलिए जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा महंगा है। ये topland ब्रांड का जो कि पहली बार मैं लिया हूँ। और इस इंजन का जो मैं यूज करने वाला हूँ फ्रेंड, वो यूज करने वाला हूँ धान के कुटाई में, यानी धान कुटाई मशीन इससे हम बनाने वाले हैं। इसलिए मैंने तीन पिनियन वाला इंजन को सेलेक्ट किया, जो कि दो पिनियन वाले इंजन से काफ़ी अच्छा होता है। तो भाई लोग इस इंजन का रिस्पॉन्स कैसा होगा वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, इसको यूज करने के बाद ही। तो आप लोग हमारे चैनल पे बने रहिए, यानी कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो चलिए फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगले नए वीडियो में।